हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Fusion पर। और आज की EngineeringDrawing की इस वीडियो में बात करेंगे FRENCH CURVES की, DRAFTING TEMPLATE की और ERASING SHIELD की। इन Instruments का यूज कहाँ पर और क्यों किया जाता है ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देख लें। और अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो सबसे पहले बात करते हैं FRENCH CURVES की। FRENCH CURVES को कहाँ पे यूज किया जाता है? To draw smooth lines between irregular points. मतलब ऐसे इरेगुलर पॉइंट्स के बीच हम आर्क ड्रॉ करने के लिए FRENCH CURVES का यूज करते हैं जहाँ पर रेगुलर कंपास का यूज नहीं किया जा सकता। French curve basically wood, plastic या सेल्यूलॉइड के बने होते हैं और मेनली जिनको ड्राइंग्स में इलिप्स, पैराबोला और हाइपरबोला ड्रॉ करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये कुछ डायग्राम है इस टाइप के, कुछ ये फ्रेंच कर्व होते हैं अलग अलग शेप में और ये अवेलेबल होते हैं सेट्स में। ये छः, दस, बारह और सोलह के सेट में आपको मिल जाएंगे। तो ये हो गया फ्रेंच कर्व। फ्रेंच कर्व के बाद बात करते हैं DRAFTING TEMPLATE की। DRAFTING TEMPLATE बेसिकली प्लास्टिक के बनाए जाते हैं और इनका यूज़ किया जाता है जब कुछ शेप्स को बार बार रिपीटेडली हमें ड्राइंग्स में बनाना होता है, तो बार बार कंपास स्केल का यूज़ करने से काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है, तो उस टाइम को मिनिमाइज़ करने के लिए ड्राफ्टिंग टेम्पलेट्स कुछ शेप्स में बने होते हैं। जैसे ये सर्कुलर शेप में अवेलेबल है, हेक्सागोनल शेप, स्क्वायर शेप या फिर ट्रायंगुलर शेप। तो प्लास्टिक की सीट्स में अलग-अलग साइज के ये सिंबल्स कटे होते हैं जिसकी मदद से हम काफ़ी जल्दी इनको ड्राइंग्स में ड्रॉ कर सकते हैं। और अब DRAFTING TEMPLATE के बाद देखते हैं ERASING SHIELD। ERASING SHIELD बनाई जाती है thin sheet of stainless steel और प्लास्टिक की, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के स्लॉट या होल्स कटे होते हैं और इसको यूज किया जाता है ड्राइंग से अनवांटेड लाइंस को इरेज करने के लिए। और इसकी मदद से हमारी अनवांटेड लाइंस भी इरेज हो जाती हैं और जिस पोर्शन को हमें इरेज नहीं करना है वह भी हमारा सेफ रहता है। इसमें कटे होल्स या स्लॉट को हम उसी लाइन के ऊपर रखते हैं जो हमें इरेज करनी है और उन स्लॉट में हम इरेजर की मदद से उन लाइंस को इरेज कर देते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, इसे शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर ले subscribe. Thank you and take care.